शुरू से इंगली सीखने के लिए आप हमारे चानल पर जाएे आप हमारे चानल के प्लेड़िस्ट पर क्लिकिजिए प्लेड़िस्ट ओपन होने के बाद वहां पर लिखाओ आएगा स्टेप वन, स्टेप टू, स्टेप तरी हर step में लगभग 25 वीडियो है तो आपको step 1 से शुरू करना है हाई friends welcome to the desk देवा इंगली स्पाखन क्लास friends आज हम लोग should के सारे concept को सिखेंगे okay friends कि should का इस्तमार हम कहां का करते हैं जहां कई भी हम should का इस्तमार करते हैं हो कि सारे के सारे concept में आपको आज बताने वाला हूं okay friends वैसे तो मैं should पर दो-तिन वीडियो बना चुका हूं but आज सारे के सारे concept में एक ही वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि should के इस्तमाल कहां कहां करते हैं और किस तरीके sentences के लिए करते हैं so let's start the class of the day friends मैंने आपर कुछ sentences लिख रहे हैं category wise कि जहां पर मिलब की अलग अलग तरीके sentences मैंने लिख रखा है और मैं एक एक करके आपको पढ़ कर समझाते जाता हूं कि कि किस तरीके sentence आएंगे तो क्या लगाएंगे शूट के बाद क्या लगाएंगे ओके फ्रेंट्स तो पहला है सिर्फ शूट का इस्तमाल अगर हम सिर्फ शूट का इस्तमाल करना चाहेंगे तो उसे खेलना चाहिए जब हम किसी को sentence बोले उसमें अगर हम जरूर बोले कि तुम्हें जरूर पढ़ना चाहिए यू मस्ट रीड तो आपर शूट की जगह पर मस्ट का हम इस्तवाल करेंगे ओके फ्रेंट्स फिर वहां पर जब भी जरूर होगा या आवाश होगा तो आपर हम शूट का नहीं बलकि मस्ट का इस् दिख रहा है तो यहाँ पर उसे खेलना चाहिए ही शूट प्ले तुम्हें जाना चाहिए यू शूट गो उन लोगों को आना चाहिए दे शूट कम इस तरीके के संटेंस हम बनाएंगे ओके फ्रेंट्स शूट के साथ बी का इस्तमाल हम कब करते हैं जैसे संटेंस अगर ऐ चाहिए तो यह शूट भी एट होम तुम्हें उस्कूल में होना चाहिए यू शूट भी इन दा स्कूल तुम्हें एक डॉक्टर होना चाहिए यू शूट भी और डॉक्टर यहाँ पर हम बी की जगा बीकम भी बोल सकता है कि यू शूट बीकम डॉक्टर ठीका फ्रेंस उ should be intelligent. तुम्हे होश्यार होना चाहिए. वि शुट हुँ clever. उन लोगों को इमानधार होना चाहिए. दे शुट बी honest. ओके फ्रेंट्स तब आपको समझ मागया होगा कि शुट बी का इस्तेमाल हम किस तरह के sentence के लिए करते हैं अभी है Should B प्लस V-I-N-G ययनके Should B का भी स्थमाल करेंगे और कृर्या का जो है Fourth Form य tuberv के साथ I-N-G का स्थमाल करेंगे वो हम कैसे करेंगे वो क्हेल रहा होना चाहिए जब इस तरह का sentence आएगा कि वो खेल रहा होना चाहिए वे लोग जा रहे होने चाहिए वह सो रहा होना चाहिए तुम्हारा भाई पढ़ रहा होना चाहिए इस तरीके से जब हम बोलते हैं तो ऐसे sentence हम should be और क्रिया के साथ ing का इस्तमाल करते हैं जैसे हैं वह खेल रहा होना चाहिए He should be playing वे लोग जा रहे होने चाहिए They should be going तुम्हारे भाई को पढ़ रहा होना चाहिए यानि तुम्हारा भाई पढ़ रहा होना चाहिए क्या कर रहा होगा तुम्हारे भाई को क्या कर रहा होना चाहिए इस तरीके हम पूछते हैं अगर कोई सवाल तो आपर हम जवाब में बोलता है कि तुम्हारे भाई को पढ़ रहा होना चाहिए यानि कि यो ब्रादर शुड्ड बी रीडिंग वोकर फ्रेंट्स जब इस संटेंस में रहा होना चाहिए आए तो वहापर हम शुड्ड बी और क्रिया के साथ यानि वर्व के साथ आएंजी का इस्तेमाल करते है अभी है शुड्ड बी के साथ वर्व का तिसरा फॉर्म यानि कि शुड्ड बी के साथ हम वर्व का थार्ड फॉर्म कभ इस्तेमाल करते हैं ये संटेंस उसे पीटा जाना चाहिए इस sentence से आप भली भाती वाकिफ होंगे जब मैंने passive voice और active voice का वीडियो डाला था तो उसमें should और must वाले sentence का passive कैसे बनाते हैं वो मनें अच्छी तरह से बता था तो यहां पर जब हम passive वाले sentence होगा तो passive वाले sentence में should के साथ बी और क्रिया का यानि वर्व का तिसरा फॉर्म लिखते हैं और passive वाले sentence हिंदी में कैसे होंगे उसे पीटा जाना चाहिए उस पेड़ को काट दिया जाना चाहिए ठीक है फ्रेंट्स इस तरीके से हम जब sentence हिंदी का देखेंगे तो उसको हम इस तरीके से बनाएंगे कि उसे पीटा जाना चाहिए he should be beaten यानकी शुट भी लगाएंगे फिर वर्व का थर्ड फॉर्म यानिके तिसरा फॉर्म यह पैसी वाला sentence है ओक फ्रेंट्स तुम्हें भेजा जाना चाहिए you should be sent ओक फ्रेंट्स उन लोगों को इनाम दिया जाना चाहिए they should be given reward given award ओक फ्रेंट्स उस पेर को काट दिया जाना चाहिए that tree should be cut इस तरीके साम जब should be के बाद तिसरा फॉर्म लिखते है वी का यानिकी वर्व का तो sentence ऐसा होता है कि उसके बाद है should have plus V3 should have plus V3 का इस्तमाला मैं ऐसे sentence में करता है जैसे पहला जो मैंने बनाया था कि तुम्हें उसे खेलना चाहिए तो उसे खेलना चाहिए यह प्रिजेंट का sentence हो गया हम प्रिजेंटिव एडवाइज दे रहे हैं बट हम पास्ट के लिएडवाइज दे र खेलना चाहिए था he should have pled neo para have plus V4 का तीसरा फर्म रग जायेगा पिके फुरेंट उसे खेलना चाहिए था he should have pled तुम्हें आना चाहिए था you उन लोगों को जाना चाहिए था दे शूड़ है गोन तुम्हें जीतना चाहिए था यूशूड है वोन उसे लिखना चाहिए था भाश हम होना के लिख जब कोई चीज किसी के पास होती है तो जैसे तुमारे पास पैसे होने चाहिए उसके पास बंदूक होनी चाहिए तुमारे भाई के पास बाई कोनी चाहिए था सबाने चाहिए अगर संपेंस बोलते तो उसमें चाहिए उसके पास पैसे होने चाहिए यह तुम्हारे पास बुक होनी चाहिए यू शुड़ हैव बुक्स तुम्हारे भाई के पास बंदुख होनी चाहिए यूर ब्रदर शुड़ हैव गन उन लोगों के पास कार होनी चाहिए दे शुड़ हैव कार ओके फ्रेंट्स लेकिन जब हम हैव का जब इस्तमाल करना के में भी करते हैं जब उसका मतलब करना या लेना होता है तो वैसे स्थिती में वैसे कंडिशन में ऐसा हो जाएगा कि यू शूड है ब्रेक फास्ट तुम्हारे पास ब्रेक फास्ट होना चाहिए ऐसा लिए करना छाहिए यूषूडा करना करना हो जाता है जब हमयों कि जगा है तो क अध wellness करने तो तो तुम्हे नाश्टा करना चाहिए यूषूडाइड access करना चाहिए ही He should have, take he should have both, अभ यहां पर हम have की जगा टेक का नवी इस्तमाल कर सकते हैं, बट अभी have का इस्तमाल प्रोचलन में है, ज्यादातर लोग take की जगा पर have का इस्तमाल करने लगए है, लेना या करने के लिए तो वहां पर हम should के बाद have का इस्तिमाल करेंगे जब ऐसा संटेंस आए ठीक फ्रेंट तो अभी फ्रेंट्स शुड़ है बीन प्लस वी के साथ आए यंजी जब संटेंस के अन्त में रहा होना चाहिए था रही होने चाहिए थी रहे होने चाहिए थे इस तरीके से रहे गाल अवसर्टेंस का अंत में तो ऐ he should have been playing should have been के बाद हम प्लेइंग का इस्तमाल करते हैं ठीक फ्रेंट यानि प्लेइंग मतलब आएंजी के इस्तमाल हम करेंगे सब में प्लेइंग ने लिखेंगे तुम्हें पर रहा होना चाहिए था यू शूड्ड है बीन श्टाडिंग उसे काम कर रहा होना चाहिए था रही होनी चाहिए था हलाकि आपको ऐसा लगेगा कि ऐसा संटेंस हम बोलते कब हैं बोलते हैं हिंदी मम उस तरीके से नहीं बोलते हैं इस तरीके से हम आप यहां पर बता रहा है आएवत इंग्लिश में इस इस्त्माल होता है ok friends My friends अगर आप हम आपशनेल पर नए है और अभी तक आपने हमारे चारेल को subscribe नहीं किया है झाल झाल